Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अंजनी और आज मैं आप लोगों के साथ tiranga pulao बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। इस पुलाव को बनाने के लिए मैंने किसी भी आर्टिफिशियल रंग का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी पुलाव की रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। और अगर रेसिपी पसंद आए तो आप लोग इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरी यूट्यूब चैनल DILCHASP RASOI को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। tiranga pulao बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम केसरिया रंग की तैयारी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले पैन में हम घी डाल लेंगे। तो केसरिया रंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया है टमाटर और गाजर का। तो चलिए वह स्टार्ट करते हैं पुलाव को बनाना। तो यहाँ पे घी हमारा मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें हल्का सा जीरा डाल देते हैं। 1/4 चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को हल्का सा सौटे होने देंगे। जीरा यहाँ पे हमारा सौटे हो चुका है। तो हम टमाटर ऐड कर लेंगे। इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे ताकि टमाटर यहाँ पे हमारा कुक हो जाए। तो जितना आपको पुलाव डालना बनाना है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप नमक ऐड कर लीजिए। मिक्स कर लेंगे। टमाटर को यहाँ पे हम कुक होने देंगे। टमाटर यहाँ पे हमारा कुक होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसे ऐसे इस तरीके से हल्का हल्का मैश कर देंगे। इसे सारे पुलाव में जो केसरिया रंग है वो अच्छे से आ जाएगा। तो इस तरीके से अब इसमें हम गाजर ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेते हैं। अब 2 से 3 मिनट हम इसे कुक होने देते हैं ताकि गाजर और टमाटर दोनों अच्छे से यहाँ पे कुक हो जाएगा। तब जब हम इसे राइस में डालेंगे तो राइस का जो टेस्ट है वो भी अच्छा आएगा और हमारा जो केसरिया पुलाव है वो यहाँ पे बन करके अच्छे से रेडी होगा। तो ये देखिए गाजर और टमाटर जो है वो यहाँ पे अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से हम यहाँ पे फ्राई करेंगे। तो मसालों में हल्का सा हम यहाँ पे 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर ऐड कर लेंगे, आधा चम्मच मिर्ची का पाउडर ऐड कर लेंगे, 1 चम्मच गरम मसाला का पाउडर ऐड कर लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम 1 मिनट मसालों को यहाँ पे पकने देते हैं।
यहाँ पे सारा मसाला हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसमें पका हुआ चावल ऐड कर लेंगे और अब चावल को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए चावल को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हमारा जो केसरिया रंग का पुलाव है वो यहाँ पे पूरी तरह से रेडी हो चुका है बिना किसी आर्टिफिशियल रंग के। तो अब हम तैयार करेंगे सफ़ेद रंग के पुलाव की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सफ़ेद रंग के पुलाव की। तो यहाँ पे कढ़ाई में हम 1 चम्मच फिर से घी ऐड करेंगे और घी को मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका है तो इसमें हम जीरा ऐड कर लेंगे। इसी के साथ हम प्याज ऐड कर देते हैं आधा कटा हुआ। सफ़ेद रंग के तिरंगा बनाने के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ फूल गोभी और पत्ता गोभी, दोनों को ही मैंने बारीक कट करके रखा हुआ है। तो प्याज को पहले सौते होने देंगे। प्याज यहाँ पे हम सौते कर चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं फूल गोभी और पत्ता गोभी को। इसी के साथ हम नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें कोई भी हम मसाले ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम इसे सफ़ेद रंग दे रहे हैं। तो अगर कोई मसाले हम ऐड करेंगे तो इसका रंग हल्का सा चेंज हो जाएगा। तो सिर्फ यहाँ पे हल्का सा हम गरम मसाला ऐड करेंगे ताकि इसका जो टेस्ट है वो अच्छा है। तो इसको हम ढक देते हैं और ढक कर हम इसको कुक होने देते हैं ताकि हमारा जो गोभी है वो अच्छे से यहाँ पे पक जाए। तो यहाँ पे मैंने ढक दिया है और अब गोभी को हम पकने देते हैं। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारी जो गोभी है वो यहाँ पे कुक हुई है या फिर नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे जो हमारी गोभी है वो अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम इसमें पका हुआ चावल ऐड कर लेंगे। तो पका हुआ चावल ऐड कर लेते हैं हम। आधा चम्मच गरम मसाला का पाउडर ऐड कर लेंगे और अब पुलाव को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे सफ़ेद पुलाव भी हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम तैयारी करते हैं हरे रंग के पुलाव की। अब हम हरे रंग के पुलाव की तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम फिर से डालेंगे 1 चम्मच घी और घी को यहाँ पे हम मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका है तो 1/4 चम्मच जीरा डाल देंगे और इसे सौटे होने देंगे। हरा रंग तैयार करने के लिए यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं हरी मिर्च, मटर के दाने, शिमला मिर्च और हरी धनिया की पत्तियाँ। तो हरी धनिया की पत्ती हम बाद में ऐड करेंगे। हरी मिर्च, मटर और शिमला मिर्च हम अभी ऐड कर लेते हैं। सभी चीज़ों को यहाँ पे हल्का सा फ्राई करना है और फ्राई करने के साथ साथ इसे हल्का सा कुक भी करना है। तो नमक डाल देते हैं ताकि ये अच्छे से और जल्दी कुक यहाँ पे हो जाएगा। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम नमक डाल देंगे जितना पुलाव हमें यहाँ पे बना करके रेडी करना है। मिक्स कर लेंगे और अब 3 से 4 मिनट हम इसे लो फ्लेम पे कुक होने देते हैं। तो अब यहाँ पे हमारा जो मटर और शिमला मिर्च है वो भी कुक हो चुका है। तो इसमें अब हम डाल देते हैं धनिया की पत्तियों को, मिक्स कर लेंगे। हल्का सा गरम मसाला ऐड कर लेंगे हम। 1/4 चम्मच गरम मसाला ऐड कर लिया मैंने और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम पके हुए राइस को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे पके हुए राइस को हम डाल देंगे और अब इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो हरे रंग का पुलाव है वो भी यहाँ पे पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये गर्मा गर्म हमारे तीनों रंग जो तिरंगा के होते हैं वो यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो आप इस तरीके से भी तिरंगा जो पुलाव है उसकी प्लेटिंग कर सकते हैं, या फिर एक और तरीका है इसके प्लेटिंग का। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि दूसरे तरीके से आप किस तरीके से tiranga pulao की प्लेटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रे ले लिया है और अब इस ट्रे में हम करेंगे tiranga pulao की प्लेटिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम केसरिये रंग का जो हमने पुलाव बनाया है उसे इसमें हम डाल देंगे इस तरीके से। अब सफ़ेद रंग के पुलाव को हम डाल देंगे और अब लास्ट में हम डालेंगे हरे रंग के पुलाव को।
हमने आर्टिफिशियल रंग का इस्तेमाल नहीं किया है। तो ये जो पुलाव है टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी रहेगा हमारे हेल्थ के लिए। तो इस पुलाव को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं इस इंडिपेंडेंट डे या फिर रिपब्लिक डे के पावन अवसर पे, जो बहुत ही खुशी का दिन होता है, तो उस दिन आप इस पुलाव को ट्राई कर सकते हैं बना करके। सभी लोगों को बहुत ही पसंद आएगा, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। और ये देखिए यहाँ पे हरे रंग के पुलाव को भी मैंने डाल दिया है प्लेट में। और इसी के साथ हमारा जो tiranga pulao है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। तो अगर रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल DILCHASP RASOI को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So friends, take care and good bye.